फाइनली दोस्तों बजाज कंपनी इंडियान टू वीलर मार्किट में न्यू बाइक विंड 125 को लॉंच करने वाली है विंड 125 इंडिया में लॉंच होते काफी अच्छी हाइप क्रेट करेगी विंड 125 को बजाज काफी फोड़ेबल प्राइस पर लॉंच करेगा 2003 में बजाज ने विंड 125 को कुम्यूटर सेग्मेंट में लॉंच किया था लेकिन तब 150 CC बाइक की मार्किट ज्यादा थी 125 CC बाइक के कमपैरिजन में जिसके बाद कम सेल के चलते बजाज ने विंड 125 को इंडिया से डिसकॉंटिन्यू कर दिया था 2009 में फिर से बजाज रेट्रो सेग्मेंट में लॉंच होगा इंडिया में तो आज के वीडियो में बात करेंगे All New Upcoming Wind 125 के लॉंच आपको कब तक देखने को मिलेगा प्राइस कितना रखा जाएगा So complete detail के लिए वीडियो को end तक देख लेना ताकि आपको सारी information मिल जाए चलिए शुरू करते हैं आज के रेव्यू को Indian market में sporty bike में काफी option मिल जाती है 125cc सेग्मेंट में लेकिन 125cc इंजन में आपको एक भी retro bike की option नहीं मिलती So इस segment में Bajaj Wind 125 को launch करेगा जो की modern retro look में launch होगा इंडिया में So oral design शांदर retro looks में होगा इस bike का Front में आपको मिलेगी round setup में headlight, indicator होलोजन होगे And rear tail light आपको LED में मिलेगी Meter console fully digital होगा Seat flat long comfortable seat होगी Front and rear wheel में आपको disc brake मिलेगी So engine मिलेगा Bajaj Wind 125 में 124cc air cool force dog BS6 compliant engine जिसमें overall ये bike power generate करेगा 12 PS की maximum power Number of gear होगे 5 speed transmission के साथ Front suspension मिलेगा telescopic fork front suspension And rear suspension होगा twin shock absorber So mileage मिलेगी इस bike में आपको approximate 60 की And top speed ये bike generate करेगा 100 की So Bajaj की Wind 125 में features क्या कुछ मिलेगे USB charging port, single channel ABS and Bluetooth connectivity जैसे premium features, overall color combination, matte and metallic option के साथ मिलेगा So अब बात कर लेते हैं all new upcoming Bajaj Wind 125 के pricing के बारे आखिर Bajaj इसका price कितना रखेगा, price होगा Wind 125 के approximate 1 lakh rupees तक And अगर हम launch की बात करेंगे तो Bajaj Wind 125 का launch आपको next year तक देखने को मिलेगा 2025 में So आप में से किसके पास थी पुराने वाली Wind 125 कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं So अगर Bajaj इस bike को दोबारा से relaunch करता हैं, क्या आप इसे फिर से prefer करोगे बाई करना So होप करता हूँ, आज की वीडियो आपको काफी informative लगी होगी चैनल को जरू सब्सक्राइब कर लें ताकि कोई भी update मिसना हो और आप मुझे Instagram पे DM कर सकते हो, चलिए मिलते हैं अगले review में